नमस्कार दोस्तों, Hariyam Study में आपका स्वागत है। राम अपनी मासिक आय का एक बट्टा तीन भाग खाने पर, एक बट्टा आठ भाग कपड़े पर तथा दस प्रतिशत दान पर खर्च करता है। यदि उसके पास दो सौ पैंसठ रुपया बचते हैं तो उसकी मासिक आय ज्ञात करें, यानी मासिक आमदनी। माना मासिक आय एक्स रुपया, ठीक है। अब देखिए खाने पर खर्च, खाने पर खर्च कितना माने, देखिए माना मासिक आमदनी एक्स, तो एक्स का एक बट्टा तीन, एक्स का एक बट्टा तीन यानी हो गया एक्स का एक बट्टा तीन, तो एक्स गुना एक जो एक्स बट्टा थ्री, इतना रुपया हो गया खाने पर खर्च। कपड़े पर खर्च, कपड़े पर खर्च यानी एक्स का एक बट्टा आठ भाग, यानी कुल आय कितना माने, मासिक आय एक्स, तो एक्स का एक बट्टा आठ का मतलब गुना हो गया एक बट्टा आठ, यानी एक्स बट्टा आठ रुपया कपड़े पर खर्च। और दान में खर्च, दान में खर्च, दान में कितना खर्च करता है, एक्स का दस प्रतिशत, एक्स का मिस गुना दस प्रतिशत का चिन्ह हटाएंगे तो बट्टे में एक सौ आ जाएगा, एक जीरो एक जीरो कट गया, यहाँ हो गया एक्स बट्टा दस, ठीक है। प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार देखिए एक्स बट्टा तीन प्लस एक्स बट्टा आठ, दान में खर्च हो रहा है इतना रुपया और कपड़े पर खर्च इतना रुपया और खाने में खर्च इतना रुपया, तीनों को जोड़ देंगे और शेष कितना बच रहा है दो सौ पैंसठ, यानी एक्स बट्टा दस प्लस दो सौ पैंसठ, ये चारों को जोड़ने के बाद क्या हो जाएगा, यानी मासिक आय, यानी महीने का आमदनी इतना रुपया। चलिए इसको आगे हल करते हैं। देखिए यहाँ एक्स बट्टा तीन, एक्स बट्टा आठ और एक्स बट्टा दस प्लस दो सौ पैंसठ, यहाँ बट्टे में एक लिखेंगे, नहीं, यहाँ बट्टे में एक देंगे, इसका लॉस निकालेंगे, तीन आठ दस और एक का तो एक सौ बीस होगा, ठीक है। तो तीन से अगर भाग देंगे एक सौ बीस को तो भागफल कितना आएगा, चालीस आएगा। तो अंश को चालीस से गुना करेंगे, चालीस गुना एक्स तो कितना हो जाएगा, चालीस एक्स और आठ का में एक सौ बीस पंद्रह बार में, तो पंद्रह गुना एक्स, पंद्रह एक्स, या दस का पाड़ा में एक सौ बीस कितना बार में, बारह बार में, तो यहाँ हो जाएगा बारह एक्स प्लस देखिए दो सौ पैंसठ, दो सौ पैंसठ को एक सौ बीस से गुना करेंगे तो इकतीस हजार आठ सौ होगा, ठीक है, बट्टा एक सौ बीस बराबर एक्स। इसको आप गुना करके देख सकते हैं, समय बचाने के लिए पहले इसको गुना करके रखे थे। देखिए आप चालीस पंद्रह और बारह ये तीनों को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, सड़सठ एक्स प्लस इकतीस हजार आठ सौ, ये दोनों गुना हो जाएगा इस तिरछी गुना, तो एक सौ बीस एक्स, ठीक है। अब देखिए इसको उस पार कर देंगे, सड़सठ, देखिए सड़सठ को उस पार कर देंगे, इकतीस हजार आठ सौ यहाँ रहने दिए। अब इसको उस पार किए एक सौ बीस में माइनस कर देंगे, एक सौ बीस एक्स में सड़सठ एक्स, इकतीस हजार आठ सौ, इसमें घटाएं तो कितना हो गया, तिरपन एक्स, इसमें कितना बच रहा है, तिरपन एक्स। अब इसको इस पर हम लिख सकते हैं तिरपन एक्स बराबर इकतीस हजार आठ सौ। इसको इस पर लिखें, इसको इस पर, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो एक्स बराबर इकतीस हजार आठ सौ बट्टा तिरपन। अब इसको भाग देंगे तो तिरपन छक तीन सौ अट्ठारह, ये कट गया, यानी एक्स बराबर कितना हो गया, छः सौ। तो लिखेंगे अतः राम की मासिक आय, आय या आमदनी जो कह सकते हैं, छः सौ रुपये, यानी राम की मासिक आय छः सौ रुपये। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यदि दो भिन्नात्मक संख्याओं का योग आठ पूर्णांक एक बटा चार तथा उनका अंतर दो पूर्णांक एक बटा आठ हो तो उन संख्या उन भिन्नों को ज्ञात करें। देखिए दो भिन्न दिया हो, मान लीजिए अगर कोई संख्या बोलेंगे दस और पंद्रह, ये दोनों में कितना अंतर है, पाँच का। तो अगर पहला दस तो दूसरा क्या हो जाएगा, दस में अगर पाँच को जोड़ देंगे तो पंद्रह, तो पहली और दूसरी में पाँच का अंतर है, ठीक है। तो यह मानेंगे पहल छोटी संख्या और बड़ी संख्या। देखिए इसमें छोटी संख्या क्या हो गया दस, बड़ी संख्या पंद्रह, उसी तरह इसमें निकालेंगे। माना छोटी संख्या, छोटी संख्या x, ठीक है, इसलिए बड़ी संख्या, बड़ी संख्या क्या हो जाएगा x प्लस कितना का अंतर है, इसमें कितना का अंतर है, पाँच का अंतर है, तो इसमें दस में पाँच जोड़े, तो उसी तरह इसमें दो पूर्णांक एक बट्टा आठ का अंतर है। चलिए इसको निकालते हैं प्रश्नानुसार। प्रश्नानुसार का मतलब होता है प्रश्न के अनुसार। प्रश्न क्या कह रहा है, प्रश्न कह रहा है दो भिन्नात्मक संख्याओं का योग इतना है, यानी x प्लस एक्स प्लस दो पूर्णांक एक बट्टा आठ, ये दोनों को जोड़ने के बाद कितना हो रहा है आठ पूर्णांक एक बट्टा चार। या देखिए x x जोड़, इसको जोड़ेंगे, देखिए एक्स बट्टा एक, एक्स बट्टा एक, इसको पूर्णांक तोड़ेंगे आठ दूनी सोलह और एक सत्रह बट्टा आठ, या आठ चौका बत्तीस और एक तैंतीस बट्टा चार, पूर्णांक को हटा दिए। अब देखिए इसका लॉस हो कितना हो जाएगा, देखिए एक एक और आठ का लॉस हो आठ होगा, तो देखिए तो यहाँ कितना हो जाएगा, एक से अगर आठ को भाग देंगे तो भागफल आठ आएगा, तो यानी अंश को आठ से गुना करेंगे तो यहाँ हो जाएगा आठ एक्स, इसमें भी आठ एक्स और ये आठ है, तो आठ से अगर आठ को भाग देंगे भागफल एक आ गया, यानी सत्रह को एक से गुना करेंगे तो कितना होगा सत्रह होगा, बट्टा आठ बराबर तैंतीस बट्टा चार, ठीक है। अब देखिए आठ आठ कितना होगा सोलह, सोलह एक्स प्लस सत्रह बट्टा आठ बराबर तैंतीस बट्टा चार। अब इस तरह तिरछी गुना हो जाएगा इस तरह, तो सोलह चौका चौंसठ एक्स प्लस सत्रह चौका अड़सठ और तैंतीस गुना आठ कितना हो जाएगा, तीन अट्ठे चौबीस, तीन अट्ठे चौबीस, दो छब्बीस, दो सौ चौंसठ, चौंसठ एक्स। अब अड़सठ को उस पार करेंगे, बराबर को उस पार करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, यहाँ प्लस है तो इधर माइनस का चिन्ह, दो सौ चौंसठ में अड़सठ माइनस करेंगे एक सौ छियानवे, यहाँ चौंसठ एक्स। तो चलिए इधर बनाते हैं, देखिए एक्स बराबर क्या होगा, चौंसठ बट्टे में आ जाएगा, एक सौ छियानवे बट्टा चौंसठ, इसको काटेंगे तो उनपचास चौक उनचास चौक एक सौ छियानवे और सोलह चौका चौंसठ, यानी एक्स बराबर क्या हो जाता है उनचास बट्टा सोलह। इसको अगर भाग देंगे, सोलह से उनचास को भाग देंगे, सोलह तिया अड़तालीस, एक शेष बच रहा है यहाँ, सोलह तिया अड़तालीस, यानी तीन पूर्णांक एक बटा सोलह। कितना आ रहा है इसका आंसर, तीन पूर्णांक एक बटा सोलह। ठीक है, तो यहाँ सबसे यहाँ माना छोटी संख्या यानी छोटी भिन्न संख्या क्या आ रहा है, तीन पूर्णांक एक बटा सोलह। अब बड़ी निकालना है, देखिए अतः छोटी संख्या तीन पूर्णांक एक बटा सोलह, इसलिए बड़ी संख्या, बड़ी संख्या क्या आ जाएगा, देखिए x में इतना को जोड़ देंगे, यानी x का मान यहाँ इतना आया तीन पूर्णांक एक बट्टा सोलह में जोड़ेंगे दो पूर्णांक एक बट्टा आठ। अब इसको हल करेंगे तो उनचास बट्टा सोलह, आठ दूनी सोलह, एक सत्रह बट्टा आठ, इसका सोलह और आठ का एलसीएम निकालेंगे कितना होगा, सोलह और आठ का एलसीएम हो गया सोलह, तो सोलह एक सोलह, उनचास को एक से गुना करेंगे उनचास ही रहेगा, आठ दूनी सोलह, तो सत्रह को दो से गुना करेंगे तो चौंतीस बट्टा सोलह, सॉरी बट्टा सोलह। अभी दोनों को जोड़ेंगे उनचास चौंतीस तो हो गया तेरासी बट्टा सोलह। अब सोलह से भाग देंगे तेरासी को तो सोलह पंचे अस्सी, तीन शेष बचेगा, यानी पाँच पूर्णांक तीन बट्टा सोलह, इसका आंसर आ गया पाँच पूर्णांक तीन बट्टा सोलह। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तीसरा क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है, तीन बटा पाँच सात बटा तीन के व्यतिक्रमों के योग का व्यतिक्रम का योग क्या होगा। चलिए इसको हल करते हैं। तीन बटा पाँच और सात बट्टा तीन के व्युत्क्रम, व्युत्क्रम मतलब इसका उल्टा होता है, व्युत्क्रम का योग। देखिए तीन बटा पाँच का इसको पलट देंगे तो पाँच बटा तीन और सात बटा तीन को यहाँ हो जाएगा तीन बटा सात। व्युत्क्रम मतलब इसको पलटना है। अब देखिए इसको हल करेंगे, तीन और सात का लॉस कितना हो जाएगा, इक्कीस होगा। तो पाँच को गुना करें किससे, तीन सत्ती, तीन से भाग देंगे इक्कीस को तो भागफल सात आएगा, तो ऊपर वाले को सात से गुना करेंगे और सात से इक्कीस को भाग देंगे भागफल तीन, तो ऊपर वाले को तीन से गुना करेंगे, ठीक है। तो सात पचे पैंतीस, तीन तिया नौ बट्टा इक्कीस, कितना आ गया पैंतीस और नौ चौवालीस बट्टा इक्कीस। देखिए इतना इतना के व्युत्क्रमों का योग आ गया इतना। अब क्वेश्चन कर रहा है व्युत्क्रमों का योग का व्युत्क्रम, योग का व्युत्क्रम यानी इसका व्युत्क्रम क्या हो जाएगा, इसको फिर बद-, पलट देंगे, यानी इसमें जैसे कि इसका व्युत्क्रम किए पाँच बट्टा तीन, देखिए तीन बट्टा पाँच का लिखे पाँच बट्टा तीन, तो इसका व्युत्क्रम करेंगे तो लिखेंगे अतः व्युत्क्रम क्रम का योग का व्युत्क्रम, व्युत अतः व्युत्क्रम का योग का व्युत्क्रम क्या हो जाएगा, इसको पलट देंगे, यानी कि चौवालीस बट्टा इक्कीस है तो हो जाएगा इक्कीस बट्टा चौवालीस, योग आंसर, ठीक है। देखिए क्वेश्चन यहाँ क्या कर रहा है, इतना के व्युत्क्रम का योग, यानी इसको पलटने के बाद जोड़ेंगे, जोड़ने के बाद जो प्राप्त होगा फिर उसका व्युत्क्रम, तो जोड़ने के बाद इतना प्राप्त हो रहा है, इसका व्युत्क्रम किए तो इक्कीस बटा चौवालीस हो गया, ठीक है। वीडियो अंत करते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।